हमारे ये बहुती क्रिस्पी सूपर क्रिस्पी गोल गप्पे बनके रडी है इसमें डालें थोड़ा सा ये चना चना या मटर जो भी आप बोलते हों इसके अंदर ठंडा ठंडा तीखा सा पानी इसका डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में मैंने लिंक दे दिया है और खा जाए कीसरी की देर है इसे बनाते दाख गोलगपे बनाने के लिए हमें की सूजी वैंने लिया है यहां पर दालें एक बोल कि दॉली मीन मिलिया है इसमें दीला पाहटा जाँ के विदो एक शूंकीट को विदो साथे उत्ड दाला, दालें ऐसमें दालेंगा लीडिए Boscoetch के दिशिवह एक तपाहटे कीन स्भूटन है एक साथ पानी नहीं डालें अधर्वाइस वह ज्यादा गीला हो सकता है इसमें कोई भी तेल और सोडा डालने की सुरवत नहीं है यह जो तरीका है मैं गोलगप्पे वाले भाहिया से पूछ करके आपको बता रही हूं मैंने अल्रेडी दो से तीन बार इस तरह से से बना सकते हैं जैसे मैंने एक कप में चार चमश लिया है तो अगर आपको इससे जादा बनाना है तो रिश्यो इसी अकॉर्डिंग रखें यह थोड़ा सा ट्राई है मैं इसमें बहुत थोड़ा सा पानी और डालूंगी इसको बहुत ज्यादा मैश नहीं करना है भी तो ह इसको मिला करके बस बहुत एनन ऊबनाय है यह अटा थोड़ा चीकना साँ हो जाएं एक बात मैं और बतादेना चाहती हो आपको इसका सारहा डिस्क्रिप्शन में डाला है सारह बैऄ ब्रुक्भा स्पेश्यों में आपको लिक दे दूंघहाऊ तो बस इसको दिखे चिकना करना है, चार से पांच मिनिट में इस तरह का आप आठा आठा का तयार हो जाएगा जबना है । बहुत अच्छा सा प्रेटी हो गया है, इस प्रेटे हैं jednak cri 작업una siya अब ऐसे नो में क्या करना है ? इसें और टो का नो खाइओ बाकी पोजिशन को मैं इसके अंदर ही रख दूँगी ताकि ये ड्राइ ना हो और इसको अगें इस तरीके से ढग देंगे इसको साइड रख देंगे अब इसको हम इस तरीके से गोल कर लेंगे आप चाहे तो थोड़ा आटा लगा करके इसको आप बेल लें इसे हमें काफी बेला है और ये देखे इसकी मुठाई ulously कम है आप डेंगे तैकन काणके हैं कूटी कडर भी ले सकते हैं और इस तरीके से दबाय करके निप्रेस कप्रेस करके आप सारे शेपस निकालने और ये जो एक्स्ट्रा वाला है ना इसको हम निकाल लेंगे इस तरीके से और इसका आगे का प्रोसेस देखते हैं अब मैंने इस तरीके का कपड़ा ले लिया है और थोड़ा सा गीला किया है बहुत थोड़ा सा अब हमें करना क्या है कि इस तरीके से उठा करके ना इस कपड़े के ओपर डालना है तो हम सारे अपनी पूरिया जो है इस तरीके से डालेंगे ले बहुत चोटांक है इस तरीके से गोल्याल काट लाग है और वही cik इस चोड़ा सकता दो प्ञें आटा सकाएं जादा में नहीं नहीं 1.5 इंच को टिए और 2.5 इंच प्ष्त ता िन्दिक्त करूं अगर आपको और प्षाने में मी जबक्कत हो न तो आप इसमें आठा ज़रूर लगाके यानि की पर्थल लगाके बेले तो कोई दिकती होगी इसको भी अगेन मैं रख दूंगी अब हम इन्हें फ्राय करेंगे तो ध्यान रखेंगे मैंने कहा तो पहला वाला हमारा पूरी है इसको ही तलेंगे और एक चीज और देखिए जब मैं इसको उठाऊ ली और तलना है तो हम यह वाला साइड नीचे ही रखेंगे यानि कि इस तरीके से पर्टेंगे तो जो गीला पूर्शन है वह तेल की तरफ रहेगा तो इस बात का ध्यान रखना है इसके लिए हमें सफिशेंट और बहुत गरम तेल चाहिए तो जो यह गीला पूर्शन है मैं इसको नीचे रखूंगे और इस तरीके से डालोंगे आप ज़रूरी नहीं कि आप एक साथ सारी पूरिया आप कर लें और इसके उपर इस तरीके से ओडान धाले वाउ इस सामने मैंने ये दो तरह की पूरियां बनाई थी एक थोड़ा सा लंबा और ये थोड़ा सा गोल वाला बनके रेडी है गरम तेल है और ये फटा-फट मैंने डाली अपनी ये फूरिया घ्यान रहे अगर कोई नहीं भी फूलता है ना तो वो पापड़ी के काम आ जाता है आप ये देखिए कितना पॉफेक्ट रेसिपी है आप ये देख रहे होंगे कि ये फटा-फट हमारी पूरिया जो है फूल गई साई है ना तो आप ना लेनी इस किचन फटा-फट जिन्होंने सब्स्राइब नहीं किया है वो कर ले तेज आच होना चाहिए बस ये ध्यान अ ये देखिए कितना प्यारा सारक गुलगप्पे बने हैं बहुत गरम है अभी और इस तरीके से मैंने सारे गुलगप्पे बना लिये और ये हमारे ढेल सारे गुलगप्पे बनके रेडी हो गया है आप देख रहे होंगे है इसकी टेस्टीं की तैارी है आप ये सुन पा कि यह बहुत ही क्रंची बना हुआ है आप यह देखिए या कोई और डूसरा भी उठा लेते हैं यह देखिए तो ध्यान रहेगा ना एक बात जब भी आप इसे बनाएना गूते नहीं जादा आपको आटा ज्यादा गूतना नहीं है अदर्वाइस वह पूरी जैसा बन जाता आपने बनाए तो कैसा बना थैंक यू फो वाचिंग नाली नियस किचिन